हे गाइस, आपका स्वागत है टारगेट Sarkari Naukri चैनल पर। मैं हर्षद अली। उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती यानी SuperTET की परीक्षा की तैयारी हम अपने चैनल पर शुरू कर चुके हैं, जिसमें अभी केवल हमने एक ही विषय को शुरू किया है, जो है आपका कर्रेंट अफेयर्स, क्योंकि इसमें आपके 30 अंक के प्रश्न जो है कर्रेंट अफेयर्स के ही पूछे जाने हैं, तो इसको हम कंटिन्यू रखेंगे इस सीरीज को। इसके अलावा जो बाकी विषय हैं उनको एक बार पहले मैं डिस्कस करूंगा सिलेबस को, और जो विषय ज़्यादा स्कोरिंग होगा उसको, उसकी क्लासेस को हम पहले शुरू करेंगे कर्रेंट अफेयर्स के साथ में। तो बस मुश्किल से आपको आज का वेट और करना पड़ सकता है, बाकी एक वीडियो आपके लिए आएगा, उसमें हम सारी स्ट्रैटेजी को डिस्कस करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है, जो भी वीडियोस आपके लिए आएंगी चैनल पर विजिट करते रहिएगा, क्योंकि अब जो है टाइम टेबल के अकॉर्डिंग हम क्लासेस शेड्यूल करने वाले हैं अपनी, और इन वीडियोज़ को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न, आज का पहला प्रश्न देखेंगे। वर्ष 2021 में नीति आयोग ने चौथा राज्य स्वास्थ्य सूचकांक 2019-20 जारी किया है। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इसमें पहला स्टेटमेंट है, सूचकांक में बड़े राज्यों में केरल को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। तो नीति आयोग के द्वारा जारी, जारी की गई है वर्ष 2019-20 की स्टेट हेल्थ इंडेक्स। इसमें आपको सबसे पहला स्टेटमेंट जो है, इसमें बड़े राज्यों में अगर हम देखें तो केरल को शीर्ष स्थान मिला है, ये बात सही है, सही स्टेटमेंट है। छोटे राज्यों में मिजोरम को शीर्ष स्थान मिला है, ये बात भी ठीक है, दोनों को याद रखना है। और अगर यूटीज केंद्र शासित प्रदेशों में पूछ रहा है वो, तो दादर नागर हवेली और दमन एंड दीव को शीर्ष स्थान मिला है। तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं और राज्य स्वास्थ्य सूचकांक से आधारित ये तीनों तथ्य आपको पता होने चाहिए परीक्षा के लिए। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। प्रश्न अगला भी इंपॉर्टेंट है। 2021 को राष्ट्रीय सुशासन दिवस के अवसर पर केंद्रीय और गृह सहकारिता मंत्री अमित शाह ने सुशासन सूचकांक 2020-21 जारी किया। इससे संबंधित जो कथन है उन पर विचार कीजिए। पहली बात, एक प्रश्न बनता है स्टैटिक की राष्ट्रीय सुशासन दिवस कब मनाया जाता है, किस तारीख को? तो ये 25 दिसंबर को मनाया जाता है। एक प्रश्न तो ये बनता है। अब हम बात करेंगे सुशासन सूचकांक 2020-21 की। इस सूचकांक में गुजरात सम्मिलित रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर रहा, ये बात ठीक है, पहला स्टेटमेंट ठीक है। सुशासन सूचकांक 2021 में गुजरात पहले स्थान पर रहा, केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली शीर्ष स्थान पर रहा, ये बात भी ठीक है। इसके अनुसार उत्तर पूर्व और पहाड़ी राज्यों की श्रेणी में हिमाचल प्रदेश शीर्ष स्थान पर रहा। तो ये तीनों तथ्य बिल्कुल ठीक हैं सुशासन दिवस के बारे में। तो इसका आंसर करेंगे हम ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। प्रश्न अगला बेहद इंपॉर्टेंट है। 2021 में जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शाहजहांपुर में उत्तर प्रदेश में गंगा एक्सप्रेस वे की आधारशिला रखी। इस एक्सप्रेस वे के संबंध में कौन से तथ्य सही नहीं है, आपको बताना है।
मार्क कर लीजिए, यूपी के करंट अफेयर्स में ऐड करिए। तो इसमें हम बात करेंगे इस गंगा, उत्तर प्रदेश में जो गंगा एक्सप्रेसवे बन रहा है, इस एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर होगी। बात बिल्कुल ठीक है। छः लेन का ये होगा, सिक्स लेन होगा और इस एक्सप्रेसवे के निर्माण की लागत राशि जो है वो छत्तीस हज़ार दो सौ करोड़ रुपए से अधिक होगी। आप लागत याद रखें ना रखें, ये स्टेटमेंट भी ठीक है, लेकिन आपको इस एक्सप्रेसवे की लंबाई याद रखनी है और ये एक्सप्रेसवे किन किन राज्यों से होकर गुजरने वाला है यूपी के वो। ये एक्सप्रेसवे मेरठ के निकट बिजौली गांव से शुरू होगा और प्रयागराज के जोड़ापुर दांडू गांव तक बनाया जाएगा। ये बात भी सही है। ये एक्सप्रेसवे 12 जिलों से होकर के गुजरेगा। ये लास्ट वाला ठीक नहीं है, तो यही हमें चुनना है, यही आंसर है हमारे प्रश्न का। तो ये कितने राज, आ, कितने जिलों से होकर गुजरेगा? ये 10 नहीं बल्कि 12 जिलों से होकर के गुजरेगा। ये उत्तर प्रदेश के 12 जिलों को कनेक्ट करेगा, ठीक है, जिसमें शामिल है मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ और प्रयागराज। तो शुरुआत होगी मेरठ से और डेस्टिनेशन फाइनल कहाँ रहेगा? प्रयागराज तक। आंसर डी होगा इसका। प्रश्न अगला देखिए, 15 दिसंबर 2021 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ग्राम प्रधानों, क्षेत्र पंचायत के प्रमुखों और जिला पंचायत अध्यक्षों का जो मानदेय है प्रतिमाह बढ़ाकर कितना करने की घोषणा की है। अच्छा प्रश्न है, यूपी से संबंधित दो प्रश्न आज हमने किए हैं। पहले बात कर लेंगे ग्राम प्रधानों की। तो मुख्यमंत्री के द्वारा जो ग्राम प्रधान है, ग्राम प्रधानों का मानदेय पैंतीस सौ रुपये से बढ़ा करके पाँच हज़ार रुपये प्रति माह किया है। तो इसमें इसका आंसर क्या होगा? D option. इसके अलावा अगर हम बात करें पंचायत प्रमुखों की, पहले अट्ठानवे सौ रुपये इनका मानदेय हुआ करता था, अब बढ़ाकर कितना कर किया गया है? ग्यारह हज़ार तीन सौ। बात करेंगे जिला पंचायत अध्यक्षों की, तो जिला पंचायत अध्यक्ष का जो मानदेय पहले चौदह हज़ार रुपये था, अब पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये होगा। ठीक है, ये यहाँ तक ये आपका डी ऑप्शन है, इसका सही आंसर। प्रश्न अगला देखिए, 2021 के मध्य सातवें भारत सातवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2021 का आयोजन कहां पर किया गया? यह किया गया है पणजी में। पणजी कहां पर है? गोवा में। उत्तर प्रदेश से संबंधित आज का तीसरा करंट अफेयर्स है, सरयू नहर जो है राष्ट्रीय परियोजना, सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना के संबंध में कौन सा तथ्य सही नहीं है? 11 दिसंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा बलरामपुर उत्तर प्रदेश में सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन किया गया। ये बात बिल्कुल ठीक है। वर्ष 2016 में इस परियोजना को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना में शामिल किया गया था, ये बात भी ठीक है। इस परियोजना से पूर्व उत्तर प्रदेश के 9 जिले लाभान्वित होंगे, ये बात भी ठीक है।
इस परियोजना से 12 लाख हेक्टेयर से अधिक खेतों की सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध होगा। तो इसमें छोटा सा करेक्शन करना है, ये 14 लाख हेक्टेयर के लिए है, तो इसमें ये गलत हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा option D. Unacademy learning application पर आप मेरी क्लासेस ले सकते हैं, स्पेशल क्लासेस, फ्री क्लासेस हैं जो कि यूपीपीएससी के लिए हैं, यूपी ट्रिपल एससी के एग्जामिनेशंस के लिए हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फॉलो कर लीजिएगा वहाँ से। यहाँ मेरे सारे लाइव सेशंस होते हैं और यहाँ अनअकैडमी पर आपके लिए यूपीपीएससी की एक फ्री टेस्ट सीरीज चल रही है जीएस की। 2000 आपका 2022 जून में जो है आपका पेपर है जीएस का, सॉरी 2022 में जो आपकी परीक्षा होने वाली है यूपीपीसीएस की, उसमें जीएस का जो पेपर वन है उसकी टेस्ट सीरीज़ यहाँ पर चल रही है, फ्री टेस्ट सीरीज़ है, सुबह 10 बजे आयोजित की जाती है संडे को। तो इसमें रैंक वन अगर आप लेकर के आते हैं तो पीसीएस का पूरा सिलेबस, पूरा कोर्स, प्री मेंस और ऑप्शनल सारे आपको फ्री मिल जाएंगे इसी में। तो यहाँ पर यूपी कांस्टेबल का एक बैच चल रहा है जिसमें मेरी क्लासेस चल रही हैं जीएस की। इसके अलावा आपके लिए जो उन्नत बैच है लेखपाल का, ये भी स्टार्टेड है सात जनवरी से। दोनों बैच में आप अगर तैयारी कर रहे हैं तो इसमें एनरोल कर सकते हैं। तो जीएस की टेस्ट सीरीज़ अगर आप क्वालिफाई करते हैं, स्कॉलरशिप टेस्ट जो कि फ्री है, तो आपको ये सारे बैचेस ऑलरेडी इनकी तैयारी आप फ्री में अकेडमी से एक साल के दौरान में कर सकते हैं। अगर डायरेक्टली आपको प्लस में जाना है, इनकी तैयारी करनी है विदाउट टेस्ट सीरीज़, तो आप डायरेक्टली भी जा सकते हैं। इनके लिए आपको कोई एक सब्सक्रिप्शन चूज़ करना होता है इसमें, तो जो आपके अकॉर्डिंग सूटेबल हो, जैसे बारह मंथ, सिक्स मंथ, थ्री मंथ, ये सारे अवेलेबल हैं ये सब्सक्रिप्शन अकेडमी के यूपीपीएससी कैटेगरी में। तो इसमें अगर आप मेरा रेफरल कोड यूज़ करेंगे किसी भी सब्सक्रिप्शन पर आई अली टेन, तो आपको दस परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा, जिसमें मेरी क्लासेस भी हैं आपकी, आपके लिए और बाकी टॉप एडुकेटर्स की भी। यूपीपीएससी एग्जामिनेशन से रिलेटेड जो भी जानकारी आपको चाहिए वो इस नंबर से ले सकते हैं, nine seven one seven double eight again seven double eight one पर। प्रश्न अगला बेहद इंपॉर्टेंट है। 2021 के मध्य बावनवा बावनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2021 गोवा की राजधानी पणजी में आयोजित किया गया। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलिए पहला स्टेटमेंट देखें। इस वर्ष जो महोत्सव था इसका आयोजन जो है, फोकस देश जो है वो जापान था। पहला स्टेटमेंट गलत है। जापानी फिल्म रिंग वॉन्डरिंग ने प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक पुरस्कार जीता, ये बात ठीक है। प्रसिद्ध संगीतकार जो प्रसून जोशी हैं, इनको Indian personality of the year से सम्मानित किया गया। अंतिम दोनों ठीक है। इंपॉर्टेंट सूचकांक है 24 नवंबर 2021 को नीति आयोग के द्वारा पहली, पहला राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक 2021 जारी किया गया। इस सूचकांक में कौन सा राज्य सर्वाधिक गरीब राज्य है? तो इस सूचकांक को इंग्लिश में कहेंगे national multi dimensional poverty index 2021, जो कि नीति आयोग ने जारी किया है और ये परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो नीति आयोग के द्वारा इंडेक्सेस जारी की जा, की जाती हैं। इसके अकॉर्डिंग जो है उत्तर प्रदेश सबसे गरीब राज्य है, ठीक है, सर्वाधिक गरीब राज्य उत्तर प्रदेश। इसका आंसर डी सही होगा।
नहीं, ये गलत आंसर हो जाएगा। एक्चुअली ये रैंकिंग की गई है, इसमें जो सबसे सर्वाधिक गरीब है वो बिहार है, ठीक है, बिहार को चुनेंगे इसमें। और इसके बाद बिहार के बाद नंबर आता है झारखंड का, ठीक है, बिहार के बाद नंबर आता है झारखंड का, थर्ड पोजीशन पर आता है उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो सबसे गरीब तो है क्या है इस सूचकांक के अकॉर्डिंग बिहार, उसके बाद झारखंड, उससे कम गरीब, फिर उससे कम तीसरे पर उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश का भी पूछ सकता है इसमें आप। 2021 में गृह मंत्रालय के द्वारा जारी सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन रैंकिंग जारी की गई 2021 की, इसमें किस पुलिस स्टेशन को भारत का सबसे सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का दर्जा दिया गया? तो यह है सदर बाजार पुलिस स्टेशन दिल्ली, सदर बाजार पुलिस स्टेशन दिल्ली को दिया गया, ऑप्शन सी। प्रश्न अगला देखेंगे, एकीकृत अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम integrated teacher education programme ITEP के संबंध में कुछ विकल्प दिए गए, कौन सा सही नहीं है वो चूज करना है। अक्टूबर 2021 में शिक्षा मंत्रालय के द्वारा चार वर्षीय एकीकृत अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम को अधिसूचित किया गया, ये बात ठीक है। इस कार्यक्रम के तहत जो बी ए बी एड हैं, बी एस सी बी एड हैं, बी कॉम बी एड है, इनके पाठ्यक्रम को पेश किया गया। इंटीग्रेटेड कोर्स है ये, मतलब ग्रेजुएशन के साथ बी एड को कैसे कंबाइन किया गया है। तो इस I T, इस I T E P की शुरुआत शैक्षणिक सत्र दो, शैक्षणिक जो अगला हमारा सत्र आ रहा है, ठीक है, शैक्षणिक सत्र है ये 2022-23, इससे होगी इसकी शुरुआत। ये दोनों ठीक हैं, ऊपर के तीनों ठीक हैं। अगला देखते हैं, सीबीएसई द्वारा राष्ट्रीय मान्य प्रवेश परीक्षा के माध्यम से इस पाठ्यक्रम में प्रवेश दिया जाएगा। तो इसमें जो है सीबीएसई के द्वारा नहीं, जो राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी है एनटीए के द्वारा जो सामान्य कॉमन एंट्रेंस होगा इसके लिए, उसके थ्रू एडमिशन दिया जाएगा इसमें, ठीक है, अच्छी पहल है। और 2030 से अगर हम देखें, 2030 से जो शिक्षकों की भर्ती है वो आईटीईपी के माध्यम से किया जाया करेगी। 2021 के मध्य आपदा प्रबंधन पर पांचवी विश्व कांग्रेस कहां पर आयोजित की गई? इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। प्रश्न अगला, 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की आधारशिला रखी। इस हवाई अड्डे के संदर्भ में कौन से तथ्य सही नहीं है? नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जेवर गौतम बुद्ध नगर में निर्मित किया जा रहा है, बात ठीक है बिल्कुल। दूसरा स्टेटमेंट देखिए, इस हवाई अड्डे के बनने के बाद उत्तर प्रदेश देश का एकमात्र ऐसा राज्य होगा जहां छह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे होंगे। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये उत्तर प्रदेश का छठा नहीं पांचवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा, ठीक है, तो ये दूसरा वाला ही इसका आंसर होगा। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली से ये दूसरा हवाई अड्डा होगा, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है क्योंकि एनसीआर में ही आता है नोएडा। और ये भारत का पहला हवाई अड्डा होगा जहां उत्सर्जन शुद्ध रूप से शून्य होगा, ठीक है, ये वाला स्टेटमेंट भी ठीक है। तो जो गलत था हमें वही छांटना है। बी सर्वेक्षण इंपॉर्टेंट है। 2020-21 को केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा वार्षिक स्वच्छता शहरी सर्वेक्षण का छठा संस्करण आया। स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 जारी किया गया है। इसके संबंध में जो स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 है, इसके संबंध में आपको सही और गलत कथन की पहचान करनी है। तो इंदौर ने लगातार पांचवी बार सबसे स्वच्छ शहर होने का खिताब जीतकर रिकॉर्ड बनाया है, ये बात ठीक है बिल्कुल। वाराणसी को गंगा के किनारे पर बसा सर्वश्रेष्ठ शहर एक लाख से अधिक आबादी वाले में जो है नामित किया गया है, ये बात भी ठीक है। इसके अनुसार राष्ट्रीय स्तर पर एक लाख एक से एक से लेकर दस लाख तक आबादी में अंबिकापुर शीर्ष स्थान पर रहा, ये बात गलत है। तो अंबिकापुर फर्स्ट पे नहीं था, सेकंड पे था। इसमें जो फर्स्ट पर होगा वो दिल्ली है, ठीक है, याद रखिएगा दिल्ली। तो इसमें पहला दूसरा ठीक होते हैं, इसका आंसर कर लेंगे ऑप्शन फर्स्ट। अगला प्रश्न देखिए, वर्ष 2021 को इंटरनेट पर आधारित अनुसंधान और सर्वे से जुड़ी कंपनी है एक यूगोव के द्वारा जारी वर्ल्ड मोस्ट एडमायर्ड 2021 की सूची में कौन से तथ्य सही नहीं है इस विकल्प विकल्पों के आधार पर? तो इसके अनुसार वर्ल्ड मोस्ट एडमायर्ड 2021 के अनुसार पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा सबसे अधिक प्रशंसित व्यक्तियों की सूची में ओवरऑल पहले स्थान पर रही, बात ठीक है। इस सूची में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आठवें स्थान पर रहे, ये भी ठीक है। प्रसिद्ध क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर इस सूची में नौवें स्थान पर रहे, ये बात गलत है क्योंकि सचिन तेंदुलकर इसमें बारहवें स्थान पर रहे, तो यही आंसर हो जाएगा हमारा। प्रश्न अगला देखें, 8 दिसंबर 2021 को जारी वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी इंडेक्स के अंदर बताना है भारत को छियासठवां स्थान मिला था। बिहार का मखना जो सॉरी मखाना जो होता है इसका नया नाम क्या रखा गया है? तो इसको मिथिला मखाना इसका नाम चेंज किया गया है अभी, इसको भी याद रखिएगा। 2021 में भारत का पहला स्वदेशी सर्वर लॉन्च किया है, इसका नाम बताना है आपको। इसका नाम है रुद्र, ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है, रुद्र। तो ये आज के कुछ प्रश्न थे इंपॉर्टेंट जो थे दिसंबर महीने के 2021 के और 2022 के जनवरी महीने के हमने कल के वीडियो में किए हैं। आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। इसके पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम में जल्दी शेयर करेंगे और बाकी नोट्स के लिए भी आपको बताएंगे अगले वीडियो में। चलिए इस वीडियो में इतना ही, पसंद आया तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much.